Hi guys, I'm Sakshi Pahwa and you're welcome to my YouTube channel English with Sakshi Pahwa. So जो लोग भी पहली बार आए हैं इस चैनल पर सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन भी हिट कर दो because every Monday and Thursday हम ग्रामर सीरीज के सेशंस करते हैं जिसमें ऑलमोस्ट सारे के सारे आपके रूल्स कवर हो रहे हैं धीरे धीरे। आज का जो सेशन है वो रूल ऑफ पैरेललिज्म के ऊपर है, जो कि अगेन बहुत ज़्यादा कॉमनली पूछा जाता है एग्जाम्स में एंड uh, उसका एक्चुअल में हम एडिटोरियल के सेंटेंसेस से भी देखेंगे कि हम कैसे उसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो, मैं आपको रूल्स बताने के बाद ट्रिक्स भी बताऊंगी कि कैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। इस पूरे सेशन में हम ये चीज़ डिस्कस करेंगे। सो, uh, अभी से ही सेशन को लाइक कर दो जिसने नहीं किया है। I hope everybody is as excited as I am. So let's begin. सबसे पहले तो देखिए बेटा, पैरेलल स्ट्रक्चर होता क्या है। पैरेलल वर्ड आप समझते हो ना, पैरेलल का मतलब होता है सिमिलर, है ना, सिमिलर स्ट्रक्चर। जो आपने पहले में रखा वही चीज आप दूसरे में रखो, वही चीज आप तीसरे में रखो। सो आसान भाषा में अगर मैं बोलूं तो पैरेलल स्ट्रक्चर का ये मीनिंग होता है, ठीक है ना। अब देखो इंग्लिश में हम पैरेलल स्ट्रक्चर कैसे मेंटेन कर सकते हैं, बहुत सारे अलग अलग रूल्स होते हैं जो मैं डिस्कस करूंगी। सो, अगर नाउन है, you know, एक पार्ट में नाउन है तो दूसरे पार्ट में भी नाउन रखूंगी, तब जाकर पैरेलल स्ट्रक्चर मेंटेन होगा, ठीक है। एक पार्ट में वर्ब है तो दूसरे पार्ट में भी मुझे वर्ब रखना पड़ेगा, तब जाकर पैरेलल स्ट्रक्चर मेंटेन होगा। मजे की बात है कि वर्ब के केस में हमारे पास बड़े सारे वेरिएशंस आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल वर्ब का सेकेंड फॉर्म है तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म रखना पड़ेगा, वर्ब का आईएनजी फॉर्म है तो वर्ब का आईएनजी फॉर्म रखना पड़ेगा, वर्ब का two plus V one form है तो वर्ब का two plus V one form रखना पड़ेगा। So are you understanding? So parallel structure means similar structure. So मुझे वो सेम स्ट्रक्चर रखना पड़ेगा दूसरे पार्ट में भी, राइट right? मेरे पास बहुत सारे सेंटेंसेस हैं, अभी बस मोटा मोटा समझिएगा बात को, ठीक है। इसी तरह से अगर एडजेक्टिव है तो मुझे एडजेक्टिव रखना पड़ेगा, अगर कोई प्रेपोजिशन है तो मुझे प्रेपोजिशन रखना पड़ेगा। सो पैरेलल स्ट्रक्चर इसको कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए कुछ दो एग्जाम्पल्स देखते हैं, फिर we will dive into the rules, okay. अब देखो इस सेंटेंस में क्या गलत है, आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो कि वो क्यों गलत है, ओके। अब अगर मैं बोल रही हूं कि she played basketball and a shower, sorry had a shower and gone to school. अब इसमें देखो क्या गलत है, ये आपका वर्ब है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म कह सकते हो, इसको थर्ड फॉर्म भी कह सकते हैं, लेकिन पता है थर्ड फॉर्म इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि यहां पर हैज have had नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए मैं कंफर्म हूं कि ये वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, क्योंकि प्लेड ही वर्ब, सो बेसिकली अगर वर्ब का थर्ड फॉर्म मुझे प्ले का चाहिए तो वो भी प्लेड होता है, लेकिन मैं आइडेंटिफाई कर सकती हूँ ना कि यहां पर हैज have had नहीं दिया है तो ये थर्ड फॉर्म नहीं है, सो ये we to है। हैड आपका we to भी होता है और we three भी, राइट। गॉन आपका we three form होता है, सो गो वेंट गॉन ये आपके तीन फॉर्म्स होते हैं गो वर्ड के। तो अब यहाँ पर आपने देखा ना कि हमने वर्ब्स तो यूज किए पर अलग अलग टेंसेस में यूज कर डाले हैं, है ना, उसके अलग अलग फॉर्म्स यूज कर लिए हैं कि उसने तीन काम किए। पहला काम उसने किया कि उसने बास्केटबॉल खेला, दूसरा काम उसने शावर लिया, इसका मतलब है नहाई वो, एंड तीसरा वो स्कूल गई। तो तीन कामों में हमने तीन आ, का basically parallel structure form use नहीं किया। यहाँ तो हमने we to form use कर डाला और यहाँ पर हमने we three form use कर डाला, गॉन। सो अब आपको समझ में आया कि हम यहाँ पर गलत हैं और आपको उसको गॉन की जगह वेंट करना है, तो आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। आपने यहाँ पर भी we to form use कर लिया। सिमिलरली अगर हम बोल रहे हैं he loves singing, dancing, to write and swimming, तो क्या ये बात सही है? बिल्कुल भी नहीं। उसको क्या क्या चीजें पसंद है? पहला सिंगिंग, दूसरा ये भी V one plus I N G dancing लिखा है। ये आपका इन्फिनेटिव फॉर्म आपने लिख दिया है बेटा, ठीक है, आपने लिख दिया है। तीसरा काम उसको पसंद है to write, so to plus V one form infinitive form कहलाता है, वो I N G form थोड़ी ना है। और swimming of course I N G form है, चौथा काम ये हो गया। तो यार जब सब में आपने वन टू फोर में I N G form लगाया, इसमें इन्फिनेटिव लगाया, तो यहाँ पर वो पैरेलल स्ट्रक्चर ब्रेक हो गया। तो अगर एरर डिटेक्शन आएगा तो आप यहाँ मार्क करेंगे। तो इसको जैसे ही आप राइटिंग कर देंगे, सभी के जैसा सिमिलर बना देंगे, आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। चलो अब रूल्स देखते हैं और फिर टुवर्ड्स the end में आपको एडिटोरियल के सेंटेंसेस दिखाऊँगी, क्योंकि देखो एडिटोरियल हम डेली पढ़ते हैं एंड वहाँ पर भी मैं आपको दिखाती ही हूँ कि किस तरह से इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो वो प्रैक्टिकल सेंटेंसेस हो गए, ये तो छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं जिस पर ऑफकोर्स मुझे सिखाना होगा आपको। सो, पहला रूल देखो क्या है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इतना सही बात होता है कि अच्छा कॉमा कॉमा करके आपने वो कर दिया। Uh, हम ऑफ कोर्स देखते हैं कि हम कंजंक्शन से अगर हम ऐड कर रहे हैं तो हमें पैरेलल स्ट्रक्चर मेंटेन करना है। अब कंजंक्शन आपका कोई भी हो सकता है, फॉर हो सकता है, एंड हो सकता है, नॉर हो सकता है, बट हो सकता है, ऑल्दो हो सकता है, कोई भी कंजंक्शन से अगर हम ऐड कर रहे हैं तो हमें उसमें पैरेलल स्ट्रक्चर मेंटेन करना है। तो अब देखो, my best friend took me to dancing and to a show. अब ये क्यों गलत है? क्योंकि my best friend, सो मेरा बेस्ट फ्रेंड डांस करने और एक शो में मुझे लेकर गया, मुझे ऐसा ही बोलना है ना। शो आप सभी को पता है कि एक नाउन है, है ना, और डांसिंग मैंने यहाँ पर वर्ब लिख दिया। तो अभी जैसे मैंने कहा कि आपको बेटा नाउन का नाउन के साथ, वर्ब का वर्ब के साथ पैरेलल स्ट्रक्चर बिठाना है, तो अब आप ये थोड़ी करोगे, शो का कोई वर्ब स्ट्रक्चर थोड़ी, शोइंग थोड़ी लिख दोगे, कोई मीनिंग ही नहीं बनेगा ना। इसका मतलब है कि हम यहाँ पर भी नाउन दे देंगे तो हमारा सेंटेंस सही बन जाएगा।
So my best friend took me to a dance. So dance हमारा नाउन है, इसी तरह से शो भी हमारा नाउन है। अब आपने एक चीज और नोटिस करी होगी कि यहाँ पर टू जो है, जब ऑफ कोर्स एक बार आ चुका है तो दोबारा हमें उसने लिखने की जरूरत नहीं पड़ी, है ना। सो यहाँ पर to dancing, to a show, दो दो बार हमने टू भी लिख दिया था। तो जब सेम प्रेपोजिशन ही यूज होना है तो दोबारा से हमें उसे नहीं लिखना है। दूसरी चीज है कि हमने दोनों फॉर्म्स अपने सही कर दिए, नाउन नाउन लगा दिया, हमारा आंसर सही बैठ गया। नेक्स्ट, अगर मैं कोरिलेटिव कंजंक्शंस यूज कर रही हूँ, सो ये तो चलो मेरे कंजंक्शंस जो आपके नॉर्मल वाले होते हैं, जो सुपरलेटिव कंजंक्शंस, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस, ये उसके लिए, राइट। अगर आपको कोई कंजंक्शंस के नाम नहीं पता तो कोई बात नहीं। कोरिलेटिव कंजंक्शन क्या होता है वो मैं आपको बता देती हूँ। कोरिलेटिव कंजंक्शंस पेयर्स में एग्जिस्ट करते हैं कि अगर इनके साथ कुछ आया तो यही आ सकता है, जैसे नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो ही आ सकता है, इसी तरह से आइदर के साथ और ही आ सकता है। ऐसा नहीं है कि अकेले नहीं आते, आते हैं, बट अगर कॉम्बिनेशन में कुछ आया तो यही आ सकता है। इसी तरह से नाइदर के साथ नॉर आ सकता है, तो इनको कोरिलेटिव कहते हैं। तो कोरिलेटिव कंजंक्शन में भी हमको फॉलो करना होता है रूल ऑफ पैरेललिज्म, ठीक है। अब जैसे not only visited Delhi but also Agra, अब इसमें क्या गलती हो रही है, देखो नॉट ओनली और बट ऑल्सो ये मेरा कंजंक्शन हो गया, ठीक है। नॉट ओनली के बाद जो मैंने लिखा है और बट ऑल्सो के बाद जो मैंने लिखा है ना, वो मेरा सेम पार्ट ऑफ स्पीच होना चाहिए। यहां पर देखो मैंने वर्ब लिख दिया है और यहां पर मैंने लिखा है नाउन। सो क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही नहीं है। तो हमें इसको सही कैसे करना होगा? एक तो नॉट ओनली और बट ऑल्सो का एक अलग से भी रूल होता है कि इसमें ना जो चीज कॉमन होती है हम वैसे भी बाहर निकालते हैं। तो हमने विजिट ही तो दो जगह किया है ना, दिल्ली एक जगह है, दूसरी जगह आगरा है। तो विजिट वर्ड कॉमन है, तो जैसे ही आप वो कॉमन वाली चीज नॉट ओनली के बाहर निकालोगे, सो कॉमन वाली चीज हमको नॉट ओनली से पहले लिखनी है। सो विजिटेड उसने दो जगह किया है, दिल्ली और आगरा। विजिटेड वर्ड हमारा कॉमन है, वो हमने नॉट ओनली से पहले जैसे ही कर दिया। अब आप देखो आपका रूल फॉल इनटू प्लेस हो गया। नॉट ओनली के बाद भी हमने नाउन दे दिया और बट ऑल्सो के बाद भी देखो हमने नाउन दे दिया। अब हमारा सेंटेंस एकदम सही है रूल ऑफ पैरेललिज्म के हिसाब से भी, ठीक है। अब जब कंपैरिजन हम कर रहे होते हैं, ऑफ कोर्स तब भी हमको पैरेलल स्ट्रक्चर फॉलो करना है, है ना। कंपैरिजन कोई चीज का कर रहे हैं, दैन लगा कर कर रहे हैं या दैन नहीं भी लग रहा है फिर भी कर रहे हैं। अब जैसे हमारा सेंटेंस है I like to read books over watching movies. अब इसमें पता है क्या गड़बड़ हो गई कि यहां पर आपने लाइक वर्ड के बाद ये जो दिया है ना, इसको मुझे पूरा अंडरलाइन करना चाहिए था, टू प्लस वी वन दे दिया है, ठीक है, जो कि आपका इन्फिनेटिव फॉर्म होता है। So to plus V one आपका इन्फिनेटिव फॉर्म होता है और आपने रीड के लिए तो इन्फिनेटिव फॉर्म दिया है जो कि आपका वर्ब है, है ना, और मूवीज देखने के लिए आपने आईएनजी फॉर्म दे दिया है।
तो ये गलत हो गया। सो, हम यहाँ पर I like doing this over doing this ऐसा बोलना चाहते हैं ना, तो हमारा फॉर्मेट तो सेम होना चाहिए ना। ये टू प्लस वी वन में है, ये आपका V one plus I N G में है, तो इसको भी आप उसमें करो। पता है क्यों? क्योंकि लाइक के बाद ही आप V one plus I N G लगाते हो। So I like doing something होता है, तो ये गलत है आपका। मतलब इसमें आपके मन में I am sure question आ रहा होगा कि मैम अच्छा टू वॉच कर दे तो सही हो जाएगा क्या? नहीं सही होगा, क्योंकि I like doing something होता है। ओके, सो यहाँ पर इसको आप सही करेंगे, I like reading books over watching movies. तो आपका I N G form, I N G form दोनों सेम फॉर्म बैठ गया, सिमिलर हो गया, पैरेलल स्ट्रक्चर हो गया। इसी तरह से अभी देखो ऊपर वाले में दैन तो लगा नहीं था, तो चलो दैन का भी देख लेते हैं। She is mad about watching TV more than to read. देख रहे हो, अब दैन से आपने लगा दिया। सो, अगर यहाँ पर दैन आपने यूज किया है तो भी कोई बात नहीं है ना, यहाँ पर दैन यूज नहीं किया था, बात सेम कह रहे थे, यहाँ दैन यूज करके कह रहे हैं। तो अब यहाँ पर वॉचिंग आपने लिखा है V one plus I N G में और टू रीड आपने इन्फिनेटिव में दे दिया है, sorry to plus V one में, तो गलत हो गया ना ये बात। I hope you are understanding, क्योंकि इन्फिनेटिव इन्फिनेटिव जाएगा साथ में, V one plus I N G, V one plus I N G जाएगा साथ में। सो, जैसे ही आपने वॉचिंग करके लिखा, then के बाद I N G reading form कर दीजिए उसका, ठीक है। अब जब भी हम लिस्ट फॉर्म में कुछ दे रहे होते हैं, कॉमा कॉमा करके बहुत सारे काम या कुछ भी ऐसा बोल रहे होते हैं, तब भी हमको पैरेलल स्ट्रक्चर मेंटेन करना है। अब जैसे हम बोल रहे हैं कि this, this task can be done individually, in pairs और इट और can be done in groups of four. अब आप देख रहे हो इसमें क्या हो रहा है कि हम बताना चाहते हैं कि ये टास्क कैसे आप कर सकते हो, अकेले अकेले भी कर सकते हो, दो दो के पेयर में, सो पेयर तो दो का ही होगा, दो लोग भी साथ में कर सकते हो, या चार लोग का ग्रुप भी बना के कर सकते हो। तो हमको लिस्ट हम बता रहे हैं ना, तो इसमें कहाँ गलती हो गई हमसे, इसमें हम पार्ट ऑफ स्पीच ना देखकर हम ये देखेंगे कि कैन बी डन, अचानक से हमने ये इन ग्रुप्स ऑफ फोर क्यों लिख दिया इससे पहले। सो, जब कैन बी डन सबके लिए कॉमन है, यहाँ तो आपने नहीं लिखा, ठीक है, इससे पहले लिखा है, इन पेयर से पहले नहीं लिखा, अचानक से इसमें लिख दिया, तो ये कैन बी डन हम जैसे ही हटाएँगे हमारा पैरेललिज्म स्ट्रक्चर जो है वो बन जाएगा। So this task can be done, अब ये सबके लिए कॉमन हो गया, इंडिविजुअली, इन पेयर्स और इन ग्रुप्स, ठीक है, groups of four of course. So list के केस में भी हमको सिमिलर स्ट्रक्चर बना के रखना है, जो चीज कॉमन है उसको हमें बाहर ही रखना है। अब एग्जाम्पल्स फ्रॉम एडिटोरियल देखते हैं। सो अभी ये रिसेंट एडिटोरियल है जो मैंने आपको पढ़ाया था और उसमें मैंने आपको ये बताया था कि इस तरह से देखो पैरेललिज्म करना है, तो वही एग्जाम्पल मैंने लिया है so that you know you can relate now. अब क्योंकि आपने रूल्स देख लिए हैं, इसमें मैं आपको एक और चीज हाईलाइट करूँगी क्योंकि एडिटोरियल का सेंटेंस है, यही एरर डिटेक्शन में भी आते हैं। सो, आपको पता है कि एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस जो हैं वो न्यूज़पेपर से बनते हैं, एग्जाम एग्जामिनर बनाता है, राइट। सो आपको कंफ्यूजन ना हो इसीलिए मैंने एडिटोरियल का ही लिया है। अब देखो, सेंटेंस पढ़ती हूँ, पहले आपको सेंटेंस समझाती हूँ। There can not be any redress when groups engage in wanton and targeted violence against each other. तो बेसिकली जब ग्रुप्स आपस में, ये मणिपुर का जो एडिटोरियल हमने किया था, वायलेंस चल रहा है वहां पर, उसके ऊपर है, तो वो कह रहे हैं कि कोई सोल्यूशन नहीं हो सकता है जब ग्रुप्स जानबूझ के, वांटन मतलब होता है डेलिबरेट, आप किसी को जानबूझ के नुकसान पहुंचाना चाहते हैं एंड जरूरत भी नहीं थी तब भी आप ऐसा कर रहे हो। सो, जब ग्रुप्स you know wanton और टारगेटेड वायलेंस करते हैं ना एक दूसरे के अगेंस्ट, मतलब उनको करना ही है, सामने वाले को नुकसान पहुंचाना ही है विदाउट एनी रीजन, तो फिर उसका कोई सोल्यूशन नहीं निकल सकता, ठीक है। और दूसरी चीज है, एक और काम में उनका कोई सोल्यूशन नहीं निकल सकता जब वो ब्लॉकेड्स यूज करते हैं ताकि सप्लाईज ट्रांसपोर्ट ना हो सके। सो बेसिकली ब्लॉकेड्स मतलब ऑब्स्ट्रक्शंस, राइट, ताकि एक दूसरे का ट्रांसपोर्टेशन रोक सकें, तब भी कोई रिड्रेस नहीं हो सकता। और तीसरी चीज है जब वो डिस्प्लेस लोगों को उनके, उनके घर आने से भी रोकते हैं, तब भी कोई सोल्यूशन नहीं निकल सकता, ठीक है। तो सेंटेंस का मीनिंग तो ये है, डिस्प्लेस लोग मतलब जिनको अपने घरों से निकाल दिया गया, वो कहीं और गए हैं, पनाह मांगी है उन्होंने, और अब सो बेसिकली अपनी सेफ्टी के लिए गए हैं, अब वापस अपना घर आना चाह, घर आना चाहते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि मैंने एंगेज, यूज और कंटिन्यू पर पर्पल कलर किया है, मतलब उन पे पैरेललिज्म लगा है, मुझे कैसे पता? अब ठीक है, माना कि यहाँ पर we one ही थे तीनों, राइट, पर ये पैरेललिज्म प्रिवेंट वर्ड के साथ नहीं लगे हुए हैं, क्योंकि आपको जब एरर डिटेक्शन मैं देती हूँ तो आप किसी के साथ भी पैरेललिज्म लगा लेते हो। वो तो चलो यहाँ पर we one है इसलिए वो अलग से दिख नहीं रहे हैं कि प्रिवेंट भी तो we one है मत मैम। अगर मान लो यहाँ पर I N G होते तो I N G engaging, using और कंटिन्यूइंग पे लगते। प्रिवेंट वर्ड से कंटिन्यू वर्ड का कोई नाता नहीं है, समझ गए? ये प्रिवेंट वर्ड तो एक्चुअली में इस बात के लिए लिखा है। तो हमेशा ध्यान रखो, जो ट्रिक मैं आपको सिखाना चाहती हूँ वो है नंबरिंग की, ओके। कभी भी आपको कंफ्यूजन हो सो नंबरिंग कर लो कि कौन कौन से एक्शंस हैं। एक्शन जब कंप्लीट होगा मन में एक ब्रैकेट बना लो, जब दूसरा एक्शन शुरू होगा वहां पर आपको रूल ऑफ पैरेललिज्म लगाना है। सो, वो क्या कह रहे हैं कि कोई सोल्यूशन नहीं हो सकता तीन सिचुएशंस में, ओके। अब आप इस सेंटेंस को इस तरह से देखो कि कोई सोल्यूशन नहीं हो सकता इन तीन सिचुएशंस में। पहली सिचुएशन यहां से शुरू हो रही है कि अगर जो ग्रुप्स हैं वो एंगेज करते हैं वांटेड और टारगेटेड वायलेंस में, दूसरा वो इस्तेमाल करते हैं blockades to prevent the transport. अब देखो मैंने यहां पर टू पे टू के बाद इसको लगाना नहीं चाहा है, बात को खत्म होने दो पूरा।
ब्लॉकेड्स ताकि ट्रांसपोर्ट ना हो सके, बात खत्म हुई वहां पर। अब तीसरा काम अब शुरू हुआ है बेटा, कंटिन्यू टू प्रिवेंट। सो इसी तरह से इस प्रिवेंट के साथ भी रूल ऑफ पैरेललिज्म नहीं लगा हुआ है, ये प्रिवेंट तो बेचारा टू के साथ बस लगा हुआ है, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप नंबरिंग करें, जब आप नंबरिंग करेंगे आप कभी भी रूल ऑफ पैरेललिज्म गलत नहीं करेंगे। तो यहां पर पूरा टास्क कंप्लीट करने दो और फिर जब आपका नेक्स्ट पॉइंट शुरू हो रहा है ना, वहां पर रूल ऑफ पैरेललिज्म लगाइए, जैसे कि यहां, जैसे कि यहां। नेक्स्ट सेंटेंस में लिखा है the union government's constitution of a peace committee, तो इन्होंने पीस कमिटी बनाई है जिसमें एमिनेंट पब्लिक फिगर्स हैं स्टेट में, that has hit a snag. Hit a snag means problematic situation में आना, with many of them refusing to join it और suggesting that they have been added without their consultation. Basically उनसे कंसल्ट ही नहीं किया गया, उनको ऐड कर लिया गया। अब देखो यहां पर हमने और से कनेक्ट किया ना, मैंने आपको कहा ना कंजंक्शन से जब आप कनेक्ट करो सेम रखना, तो देखो रिफ्यूजिंग लिखा है और आईएनजी सजेस्टिंग भी लिखा है। So many of them refuse भी कर रहे हैं या वो ये सजेस्ट कर रहे हैं कि हमें ना हमसे कंसल्ट नहीं किया गया और हमको कमेटी में डाल दिया गया। तो दो एक्शंस है ना, नंबरिंग कर दिया आपने। अब क्या मैंने रिफ्यूजिंग और ज्वाइन वर्ड को जोड़ना चाहा? नहीं, क्योंकि रिफ्यूजिंग टू ज्वाइन इट तक एक टास्क है बेटा, रिफ्यूजिंग टू ज्वाइन इट तक एक बात है जो अब कंप्लीट हुई है। अब वो बात कंप्लीट होने के बाद सेकेंड बात कहां से शुरू हुई है? सजेस्टिंग से। देख रहे हो, तो यहां पर ज्वाइन वर्ड पर हमने बिल्कुल भी नजर तक नहीं डाली, क्योंकि वो तो टू के बाद वी वन है, वो तो हमेशा वी वन ही होगा, उसको हमें चेंज नहीं करना। हमने एक टास्क कंप्लीट किया, सेकेंड टास्क अब हमारा सजेस्टिंग से शुरू हुआ। सो ये बेसिकली इस तरह से नंबरिंग जब आप करोगे तो आपकी रूल ऑफ पैरेललिज्म कभी भी गलत नहीं होगी। सो ये जो एग्जाम्पल्स हैं एडिटोरियल के, ऐसे हजारों एग्जाम्पल्स डेली आते हैं एडिटोरियल में। सो एडिटोरियल में बहुत सारे सेंटेंसेस आते हैं। आई होप कि इस लेसन के बाद अब जब मैं आपको कलर करके एडिटोरियल में बताऊंगी कि देखो ऐसे है, नंबरिंग करके बताऊंगी, तो आपको अब क्लैरिटी आएगी और दिक्कत नहीं होगी एग्जाम में भी करने में। सो, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि कैसा लगा ये सेशन, लाइक ज़रूर कर दो और शेयर भी कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much, bye bye.